फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ हमारे youtube channel photo kaise banaye पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इस इमेज से हम वन क्लिक में बैकग्राउंड कैसे रिमूव करेंगे। मेरे पास ये एक इमेज है जिसकी मैंने ये वन क्लिक में बैकग्राउंड को रिमूव किया है इस तरह से, और इसमें एक बैकग्राउंड को लगा के इस फोटो को इस तरह से तैयार किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम फोटो से बैकग्राउंड को किस तरह से रिमूव करेंगे आज की वीडियो में यही सीखते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, फोटोशॉप पे आने के बाद हमें यहाँ से एक डबल क्लिक करके, आप चाहे तो यहाँ से फाइल से जाके और ओपन करेंगे यहाँ से, और यहाँ से कोई भी अपनी एक इमेज को ओपन करेंगे। जिस इमेज के बैकग्राउंड को आपने वन क्लिक में रिमूव करना है वो इमेज आपको ओपन कर लेनी है। मैंने एक इमेज ओपन कर ली है। और फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे हमें ये जो लेयर बॉक्स है इसमें जाके इसके इस लॉक को हटाना है। लॉक को हटाने के लिए यहाँ इस पे हम डबल क्लिक करेंगे तो हमारे सामने न्यू लेयर का ऑप्शन आ जाएगा और ये लेयर जीरो के नाम से यहाँ पे आ जाएगी और इसे हमें ओके कर देना। तो इस तरह से ये हमारी लेयर से लॉक हट जाएगा। और फ्रेंड्स, इसके बाद हमें इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बना लेनी है। उसके लिए हमें यहाँ पे कंट्रोल जे करेंगे तो एक ये डुप्लीकेट कॉपी तैयार हो जाएगी। और इसका हम यहाँ से कोई नाम भी रख सकते हैं, यहाँ पे डबल क्लिक करके, जैसे मैं इसमें इसका फाइनल नाम रख लेता हूँ, तो मैंने इसका ये नाम रख लिया है। और फ्रेंड्स, अब इसके बाद आपको यहाँ प्रॉपर्टी पे जाना है। अगर आपकी प्रॉपर्टी यहाँ पे शो नहीं हो रही तो आप विंडो में जाके और यहाँ से आपको अपनी प्रॉपर्टी को ओपन कर लेना है। ये नीचे आपकी प्रॉपर्टी यहाँ पे इस तरह से दिखाई देगी, इसको यहाँ से ओपन कर लेना है तो आपकी प्रॉपर्टी यहाँ पे आ जाएगी। और फ्रेंड्स, इसके बाद आपको यहाँ इसको नीचे करना स्क्रॉल डाउन, और यहाँ पे आपको क्विक एक्शंस दिखाई देगा। इसको यहाँ इस एरो के निशान पे क्लिक करना है एक बार, और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक है रिमूव बैकग्राउंड का और दूसरा है सिलेक्ट ऑब्जेक्ट। अगर हम सिलेक्ट ऑब्जेक्ट पे करेंगे तो ये ऑब्जेक्ट हमारा सिलेक्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स, रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे तो हमारी बैकग्राउंड इससे रिमूव हो जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं एक बार इसमें एक क्लिक करूंगा और हमारी बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगी। तो मैं इस पर क्लिक करता हूं और इस तरह से ये हमारे सर्चिंग में चलने लग जाएगा। कुछ टाइम लगेगा इसमें, दो चार पाँच सेकंड। तो फ्रेंड्स, हमें इसको क्लोज कर देना है और नीचे वाली बैकग्राउंड को, आइज को हमें बंद कर देना। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमारी बैकग्राउंड रिमूव हो चुकी है। और साथ साथ हमें यहाँ मास्क भी मिल जाएगा। मास्क मिलने से हमें क्या फ़ायदा होगा, जैसे मैं इस इमेज को जूम करता हूँ तो देखिए फ्रेंड्स, बैकग्राउंड हमारी बिल्कुल अच्छे से रिमूव हो चुकी है। अब मास्क का हमारा क्या बेनिफिट है वो मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। यहाँ पे हम मास्क पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हमें ब्रश सेलेक्ट करना है। इस तरफ से टूल से ऊपर ब्रश सेलेक्ट करेंगे और यहाँ मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए बैकग्राउंड में ये थोड़ा हिस्सा रह गया, ये हमारी रिमूव नहीं हुई, तो ये आपसे मास्क सेलेक्ट करके और यहाँ से ब्रश को लेके और यहाँ हमें फोरग्राउंड में वाइट कलर की जगह ब्लैक कलर करना है, ये ब्लैक कलर आ जाएगा।
और इस हिस्से को हम इस तरह से फिर से रिमूव कर सकते हैं। अगर बैकग्राउंड में थोड़ी बहुत ये रह जाए तो हम इसको इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। तो हमें मास्क का ये बेनिफिट मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, मास्क से हमें ये बेनिफिट मिल जाता है। अगर थोड़ा बहुत बैकग्राउंड का हिस्सा रह जाए तो हम इसके ज़रिए उसको इरेज कर सकते हैं। और अब फ्रेंड्स, मैं इसमें एक बैकग्राउंड लगा के दिखाता हूँ। उसके लिए मैं एक बैकग्राउंड ओपन करता हूँ, यहाँ से डबल क्लिक करूँगा और ये बैकग्राउंड मैं इस पर लेके आऊँगा। यहाँ माउस से पकड़ के मैं इस पर रखूँगा। इस तरह से मैंने ये इसको इस पर रख दिया और कंट्रोल ब्रैकेट से मैं इसको बैक करूँगा। तो फ्रेंड्स, ये इस तरह से हमारी बैकग्राउंड इसमें तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारी पहले वाली बैकग्राउंड यहाँ से बहुत अच्छे से रिमूव हो चुकी है। हम इस इमेज को जहाँ चाहे वहाँ इसको इस तरह से सेट कर सकते हैं। इस तरह से हम इसको जहाँ चाहे वहाँ इसको लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.